फॉलो करके चलिए। टेलीग्राम पे sharma coaching classes को, एप्लीकेशन पे, इंस्टाग्राम पे और यहाँ पे पूरा करंट अफेयर अपडेट किया जा रहा है इंस्टाग्राम पे आज, है ना। इन जगहों पे मुझे फॉलो करके चलिए, रुकिए मत कभी। बात, अगर छात्रावास की तैयारी कर रहे हो तो हमारे प्रयास बैच को ज्वाइन करके तैयारी कर सकते हो। Video classes, live classes, test series सब कुछ इसमें दिया जा रहा है। फीस मात्र एक बार पे करना है पंद्रह सौ साठ रुपए। चलो मैं क्लासेस आज की चालू कर रहा हूं बच्चों, है ना। ठीक है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे वायरस, है ना। देखो वायरस क्या होता है, वो चीज जो नुकसान पहुंचाता है, है ना। जो चीज कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाता है वायरस होता है। पर नुकसान पहुंचाता कैसा है, वो छोटे छोटे प्रोग्राम में, छोटे छोटे प्रोग्राम में बन के वो कंप्यूटर के अंदर आके कंप्यूटर का नुकसान पहुंचाता है। प्रोग्राम होता है, वायरस एक प्रकार का प्रोग्राम होता है। प्रोग्राम आता कैसे है, पेन ड्राइव से, हार्ड डिस्क से, है ना, बहुत जगहों से ये चीजें हमारे कंप्यूटर के अंदर इंटेक होती है और जाके हमारे फाइल्स, वीडियो, इमेज को करप्ट करके हमारे कंप्यूटर को हैंग कर देती है। तो वायरस को समझिए, सवाल कई बार पूछा गया है कि वायरस होता क्या है। तो वायरस वो चीज है जो प्रोग्राम होते हैं, है ना। इस चीज को कोई भी गलती नहीं करेगा। कंप्यूटर में प्रवेश करने के बस आने के बाद वो क्या करता है, कंप्यूटर को स्लो करना चालू करता है, धीमा करना चालू करता है। इस बात को याद रखिए बच्चों, कंप्यूटर को स्लो करना चालू करता है, धीमा करना चालू कर देता है। क्या करता है, फाइल, जो भी आपके फाइल्स रहते हैं उसकी कार्य प्रणाली को प्रभावित करता है, है ना। और क्या करता है, कंप्यूटर वायरस डाटा अथवा आंकड़े और दस्तावेज को क्या करता है, डैमेज करता है। अच्छा, एक बच्चा बोल रहा है दिख नहीं रहा है करके, ठीक है, हल्का सा जूम करके रखते हैं ना, पर इससे क्या होगा, थोड़ा सा ये भी कट जाएगा, है ना। ठीक है, हाँ अभी दिखा, अभी दिख रहा होगा सबको ना, अभी दिख रहा है सबको, है ना। ठीक है, है ना। वैसे मैं इसका पीडीएफ दूंगा, है ना, तो वहां देख, देख लेना, ठीक है। समझना बच्चों, आप पहले वायरस को सुन लीजिए ताकि आपका जो एमसीक्यू आएगा बनाना आपके लिए ज्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है। कुछ कटेगा वो मैं वो बोल दे रहा हूं। वो क्या करता है, आपके आंकड़े, वो आपके डेटा को क्या करता है, क्षति करता है, नुकसान पहुंचाता है। तो वायरस क्या है, एक प्रोग्राम है। दिमाग में सेट करो, वायरस एक प्रोग्राम है जो कंप्यूटर के अंदर आने के बाद कंप्यूटर में फाइल्स, इमेज, वीडियो को करप्ट कर देता है। ये वायरस की परिभाषा है। ये आपको जानना जरूरी था कि वायरस की परिभाषा क्या होती है, ठीक है। याद रखिए, अगर डॉक्यूमेंट को क्षतिग्रस्त, क्षतिग्रस्त करके उसे खराब करने का कार्य करता है, या हार्ड डिस्क के बूट सेक्टर में प्रवेश कर जाता है। हार्ड डिस्क क्या होता है? हार्ड डिस्क वो होता है जो आपके कंप्यूटर को मेमोरी देता है। जैसे आपके आपके मोबाइल में मेमोरी होती है, वैसे ही कंप्यूटर में हार्ड डिस्क लगा होता है। इस बात को याद रखिए, अगर वो हार्ड डिस्क जैसे आपके आपके मोबाइल में हार्ड डिस्क मेमोरी भर जाएगा तो कंप्यूटर स्लो हो जाता है, मोबाइल स्लो हो जाता है। सेम काम वही करता है वायरस, वो हार्ड डिस्क को धीमा कर देता है, स्लो कर देता है और किसी भी प्रोग्राम से जुड़ के सक्रिय हो जाता है और उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है। अगर आप प्रोग्राम को रन करना चाहो, कुछ भी एप्लीकेशन रन करना चाहो, तो वहां से आप रन नहीं कर सकते। एकदम पहले इसका थ्योरी को सुन लेना बच्चों, एमसीक्यू कराऊंगा इस पे, थ्योरी सुन लोगे तो आपके लिए चीजें आसान हो जाएगी, आपके लिए समझना आसान हो जाएगा कि वायरस होता क्या है करके। ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। वायरस एक प्रोग्राम है जो कंप्यूटर में जाके उसकी गति को स्लो करके उसे करप्ट करता है। ठीक है, आगे चलेंगे बच्चों। ठीक है, वायरस एक्टिव होने के पश्चात मेमोरी से जुड़ जाता है। सवाल पूछा गया है कि जब वायरस एक्टिव होता है वो जुड़ता किससे है? वो मेमोरी से। और कंप्यूटर वायरस फैलने का यही मुख्य कारण है। अब वो फैलता कैसे है वो वायरस? भाई आपके अंदर अगर कोई बीमारी होगी तो बाहर से आएगी ना, अगर आपको कोई बीमारी पकड़ेगी तो बाहर से आएगी, तो आती कैसे है वो? संक्रमित फ्लॉपी डिस्क। अब फ्लॉपी डिस्क का तो प्रचलन बंद हो गया है, DV, CVD, DVD, CD, pen drive, hard disk का प्रचलन चल रहा है। तो याद रखना, संक्रमित जो ऑलरेडी कहीं से इंफेक्टेड है, अगर आप उसको अपने कंप्यूटर में लगा दोगे तो वायरस इंटर कर जाएगा उनके माध्यम से। माध्यम पूछा गया है, संक्रमित सीडी, संक्रमित पेन ड्राइव। वायरस को सर्वप्रथम रॉबर्ट थॉमस द्वारा, है ना, वर्ष 1971 में विकसित किया गया था। याद रखिए, पहले तो समझ लीजिए कि ये आता कैसे है। कहीं भी इंफेक्टेड फाइल वाला pen drive, hard disk, CD, DVD अगर आपने कंप्यूटर में बगैर एंटीवायरस उस पर चलाए, स्कैन किए बगैर अपलोड कर दोगे, लगा दोगे, वो आपके कंप्यूटर में वायरस आ जाता है। और वायरस को सर्वप्रथम रॉबर्ट थॉमस द्वारा 1971 में विकसित किया गया और उसका नाम रखा गया क्रिप, ये सॉरी क्रीपर। अब यही सवाल आपके एग्जाम में आने वाला है बच्चों, ये मैं हाईलाइट कर दे रहा हूं कलर चेंज करके, यही सवाल आने वाला है। एकदम रिवाइज करेंगे मेरे साथ। वायरस को सर्वप्रथम किसने खोजा? रॉबर्ट थॉमसन ने खोजा है। कब खोजा? 1971 में। इस वायरस का नाम क्या है? क्रीपर।
ठीक है, याद रखिए स्टूडेंट, ये एक मैलिशियस प्रोग्राम था, इसको बनाया गया है, वायरस विकसित किया जाता है लोगों के द्वारा, ऐसे नहीं कि ये ऑटोमेटिक प्राकृतिक रूप से बन जाएगा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन जो सवाल बनेगा आपके एग्जाम में जाने के बाद कि वायरस को सर्वप्रथम किसके द्वारा खोजा गया, ये पहला क्वेश्चन आपके पेपर में आएगा, रॉबर्ट थॉम्सन द्वारा। ये पूछ सकता है कब खोजा गया, 1971। ये पूछ सकता है उसका नाम क्या है, क्रीपर। ये तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम पेपर में आएंगे बच्चों। तो वायरस को का परिभाषा जानने के बाद अगर क्वेश्चन देखेंगे तो ऐसे सवाल आपको पूछे जाएंगे, आपको अच्छे से पढ़ के चलना है सभी विद्यार्थियों को, मेरे द्वारा समझ आ रहा होगा। ठीक है, आवाज, आवाज नहीं आ रहा है क्या? आवाज तो मेरी आ रही होगी सबको, बताओ कमेंट करके।
भाषा जानने के बाद अगर क्वेश्चन देखेंगे तो ऐसे सवाल।
आवाज तो आ रहा है, आवाज, आवाज तो आ रहा है, आवाज तो आ रहा है ना। इस चीज को याद रखिए। ठीक है, अब याद रखिए, देखो ये जो कंप्यूटर वायरस का नाम 1983 में सर्वप्रथम फ्रेड कॉन ने दिया था। जो कंप्यूटर वायरस का नाम दिया गया 1983 में सर्वप्रथम फ्रेड कॉन ने दिया, इस बात को याद रखना। ठीक है, ये भी क्वेश्चन बनता है किसने वायरस का नाम दिया करके। तो याद, याद रखिए, अगर टॉपिक पढ़ रहे हो वायरस के बारे में तो इस चीज को क्लियर करके चले। अब अगर आगे आते हैं, वो दिखता है हमें मेलवेयर या मालवेयर बोला जाता है। ये नाम आपको आगे सुनने को मिलेगा। या एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर है, द्वेषपूर्ण सॉफ्टवेयर है, यह कंप्यूटर को क्षतिग्रस्त करता है, मेलवेयर कहलाता है। ठीक है, कंप्यूटर को क्षतिग्रस्त करता है, मेलवेयर कहलाता है। इसके तीन प्रकार होते हैं, इन प्रकारों से सवाल पूछा जाता है बच्चों। तीन प्रकार होते हैं, क्या क्या होते हैं बताओ। देखो, मेलवेयर के अंदर वायरस आता है, वॉर्म आता है और ट्रोजन हॉर्स वायरस आता है। ये तीन प्रकार होते हैं। क्वेश्चन है एग्जाम में, ये ऐसे क्वेश्चन भी है कि मेलवेयर प्रोग्राम कितने प्रकार के होते हैं, ऐसा क्वेश्चन है आपके एग्जाम में। अगर आप वार्डन, अगर आप छात्रावास अधीक्षक, पटवारी, cg vayapm, जैसे कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं बच्चों। तो ये आपको याद रखना है, गलत किसी को नहीं करना है। ठीक है, यहां तक आप कनेक्टिविटी बना के चले। अब वायरस के बारे में तो ऑलरेडी हम कर चुके हैं, वो क्या करता है, है ना। वायरस कंप्यूटर में उपस्थित फाइल सॉफ्टवेयर को करप्ट करता है। करप्ट फाइल या सॉफ्टवेयर को शेयर करने के पश्चात वायरस अन्य कंप्यूटर को डैमेज कर देता है। तो वायरस के बारे में तो पहले समझा दिया हूं।
कि अगर आप pen drive, hard disk, CD, DVD ये ला के अपने कंप्यूटर में बगैर स्कैन किए बगैर अगर डालते हो तो कंप्यूटर में वायरस आने की संभावना बहुत ज्यादा हो जाएगी। इस बात को कोई बच्चा भी रॉन्ग नहीं करना, ठीक है। आगे आ जाए। वायरस निम्न प्रकार के होते। अब इन प्रकारों को समझना बच्चा। पहला होता है बूट सेक्टर वायरस, इसको पढ़ना बहुत जरूरी है। बूट सेक्टर वायरस से कई बार एग्जाम में सवाल आए हैं, ठीक है। मेरी बातों को समझिए। पहला क्या होता है? बूट सेक्टर वायरस। यह वायरस मुख्यतः रिमूवेबल मीडिया द्वारा कंप्यूटर में फैलता है। यह वायरस मास्टर बूट रिकॉर्डर को हानि पहुंचाता है। बूट सेक्टर वायरस को सिस्टम से हटाने के लिए सिस्टम को फॉर्मेट किया जाता है। रिमूवेबल मीडिया क्या होता है? सिंपल सी बात, क्या होता है? आप किसी भी चीज से अपने कंप्यूटर में कुछ डाल रहे हैं, निकाल रहे हैं, तो रिमूव कर रहे हैं ना, उससे वायरस फैल जाता है। ये मास्टर बूट रिकॉर्डर मतलब आपके कंप्यूटर में होता है, इसको हानि पहुंचाता है, डैमेज कर देता है, इसलिए इसे बूट सेक्टर वायरस कहते हैं। और इसको आप ऐसे नहीं हटा सकते, इसके लिए आपको कंप्यूटर को फॉर्मेट करना पड़ेगा। फॉर्मेट मतलब पूरा डेटा उड़ जाता है इसमें। बूट सेक्टर वायरस, इस बात को याद रखना, एकदम सवाल आते हैं स्टूडेंट, इसको याद रखना, एकदम सवाल पूछे जाते हैं, इसको कोई बच्चा भी गलत नहीं कर देना, रॉन्ग नहीं कर देना, ठीक है। एकदम सवाल आते हैं इससे कि बूट सेक्टर वायरस क्या होता है और बूट सेक्टर वायरस को कंप्यूटर से कैसे हटाया जाता है, है ना। तो फॉर्मेट करना पड़ता है, पूरे के पूरे कंप्यूटर को फॉर्मेट करना पड़ता है। तो ये बातें अगर आप अच्छे से याद करके चलेंगे तो ये मैं लगता है कि आप इसको अच्छे से एग्जाम में बना पाएंगे बच्चों, ठीक है। मेरे हिसाब से बातें क्लियर हो रही होगी। वायरस क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं, और वायरस के अंदर हम देख रहे हैं बूट सेक्टर वायरस। अगर यहां तक मेरी बातें क्लियर हो गई होगी, यस करके बच्चे कमेंट करें, है ना, ठीक है, यस करके कमेंट करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था, ठीक है। यस करके कमेंट करें, हाँ सर ये चीज क्लियर है करके जवाब दो मुझे, यहां तक क्लियर है सारे बच्चे यस करके जरूर लिखे स्टूडेंट, है ना। जल्दी से कमेंट करो, मैं देख रहा हूं कमेंट सब बच्चों का, क्योंकि मेरे को लगता नहीं कि इसमें मुझे कमेंट अटक जाता है। ठीक ठीक, इसमें देख लेते हैं ना, इसमें कमेंट नहीं आ रहा है। Yes sir, yes sir, very good, yes sir, very good, ठीक है ना।
ठीक है, तो बूट सेक्टर वायरस क्या होता है? ये कोई भी पेन ड्राइव हार्ड डिस्क से अगर इसके अंदर आप अपने इसमें डालते जाओगे, ऐसा करोगे वैसा करोगे, मतलब आप संक्रमित कहीं और का वायरस अपने कंप्यूटर में डाल लोगे तो क्या होगा, वो आपके मास्टर बूट रिकॉर्डर, रिकॉर्डर क्या होता है, आपके हर चीज को रिकॉर्ड के रूप में रखता है, उसको खराब कर देगा और इसको फॉर्मेट के माध्यम से ही किया जाता है। ठीक है, अगला आते हैं डायरेक्ट एक्शन वायरस। देखिए वर्ड देख लीजिए, direct action, direct action, direct action क्या होता है? यह किसी भी विशेष प्रकार की स्पेसिफाइड टाइप के फाइल के साथ जुड़कर डायरेक्ट एक्शन वायरस कंप्यूटर में इंस्टॉल होने के पश्चात कंप्यूटर मेमोरी में छुपे हिडन रहता है। इन्हें नॉन रेसिडेंट वायरस भी कहते हैं। समझना बेटा चीज को ना, समझा रहा हूं एकदम सरल में समझाता हूं। डायरेक्ट एक्शन वायरस, कोई भी फाइल दिया आपको, कोई फोटो दिया, इमेज दिया, उसके अंदर ये छिपा रहता है और ये चुपचाप इंस्टॉल हो जाएगा कंप्यूटर के मेमोरी में, मेमोरी में, और वो चुपचाप हिडन रहेगा और वो आपके कंप्यूटर को हानि पहुंचाएगा। इसे नॉन रेसिडेंट वायरस भी कहते हैं। क्वेश्चन बना है बाबू लोग कि नॉन रेसिडेंट वायरस किसे कहते हैं? डायरेक्ट एक्शन वायरस को नॉन रेसिडेंट वायरस कहा जाता है। ठीक है, तो किसी भी फाइल के साथ अटैच हो जाएगा ना, जैसे कोई वर्ड का फाइल भेजा आपको, उसमें वायरस डाल देगा वो, आप इंस्टॉल करोगे कंप्यूटर के मेमोरी को हानि पहुंचा के डैमेज कर देगा वो। तो ये बातें कोई बच्चा भी भूले मत और गलत नहीं करे स्टूडेंट। ठीक है, आगे आ जाए। ठीक है, मल्टी पार्टेड वायरस है ना, ये क्या होता है? ये कंप्यूटर के सिस्टम के बूट सेक्टर अथवा एक्सक्यूटेबल फाइल्स दोनों के साथ एक साथ दूषित करता है। निष्पान, निष्पादन योग फाइल, एकदम हिंदी हो गया है, है ना। इसको क्या करता है? दूषित करता है, मतलब वायरस द्वारा उसको करप्ट कर देता है। ठीक है, याद रखना, ये मल्टी वेव्स द्वारा आपके कंप्यूटर को हानि पहुंचाएगा, इसलिए इसे मल्टी पायरेटेड वायरस कहा जाता है बच्चों। ठीक है, है ना, इस चीज को कोई बच्चा भी भूले मत। मल्टी बूट क्या होता है? जब भी आप कंप्यूटर चालू होता है, चालू करते हैं, उसे कहते हैं बूटिंग, है ना। इस चीज को याद रखना, मल्टी पायरेटेड वायरस कहा जाता है बच्चों। आगे ओवर राइट वायरस, नाम में समझना, ओवर राइट वायरस।
ये क्या करता समझना ना, ये क्या करता है, यह वायरस फ़ाइल को इन्फेक्ट करने के पश्चात उसको डिलीट कर देता है। एकदम क्वेश्चन यही है बेटा, वह कौन सा वायरस है जो फ़ाइल को इन्फेक्ट करने के पश्चात डिलीट कर देता है, उसका नाम है ओवरराइट वायरस। ये सवाल कई बार आपके एग्जाम में आएगा और आपको पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि वह कौन सा वायरस है जो कंप्यूटर के फाइल को दूषित करके डिलीट कर देता है, ओवरराइट वायरस। डायरेक्ट आपके थ्योरी पार्ट से ही क्वेश्चन को पूछेगा, डायरेक्ट आपके थ्योरी पार्ट से ही क्वेश्चन को पूछेगा। ओवरराइट वायरस कंप्यूटर सिस्टम से रिमूव होने के लिए उपयोगकर्ता को सभी इन्फेक्टेड फाइल को डिलीट करना पड़ता है। <clears throat> वो करता क्या है, वो कंप्यूटर में आ जाएगा और वो क्या करेगा, आपके मेन फाइल को डिलीट ही कर देगा, आपको पता नहीं रहेगा कहां चला गया। ये ओवरराइट वायरस का एग्जाम्पल है बच्चों, इस बात को दिमाग में डाल लो, इसी लाइन से क्वेश्चन आएगा। वह कौन सा वायरस है जो कंप्यूटर को डिलीट कर देता है, ओवरराइट वायरस। कोई बच्चा भी यहां पे गलती नहीं करना, कोई बच्चा भी सुन लिया ना, इसको नोट्स बना के कॉपी में लिखो इस क्वेश्चन को और उसका आंसर लिखो ओवरराइट वायरस। ठीक है, आगे चलेंगे, मैक्रो वायरस के बारे में तो पढ़ेंगे। मैक्रो वायरस क्या होता है, ये मैक्रो वायरस देखिए मैं इंटरनल पढ़ा रहा हूं और ये लेवल रखा हूं वार्डन का, क्योंकि 50 नंबर का कंप्यूटर आता है और अगर आप टॉपिक नहीं देखेंगे आप परेशान हो जाएंगे। आप एमसीक्यू कितना रटोगे अगर जब तक आपको टॉपिक क्लियर नहीं है तो। यह वायरस का प्रकार, इसको इस प्रकार से डिजाइन किया गया है मैक्रो को, जो द्वेषपूर्ण कोड है ना, कोड को वास्तविक मैक्रो अनुक्रम में आसानी से जोड़ देता है, जेन्युइन मैक्रो सीक्वेंस में जोड़ देता है। मैक्रो एक प्रकार का क्रम होता है कंप्यूटर का, उसमें जोड़ देगा। अब आप उसको ढूंढ ही नहीं पाओगे, ऐसा डिजाइन किया गया है इसको, आप उसको ढूंढ नहीं पाओगे और वो क्या करेगा, आपके कंप्यूटर को फिर डैमेज करना चालू कर देगा। तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स, छोटे छोटे हाइलाइट्स अगर आप अभी से नहीं पढ़ोगे बच्चों, आपको एग्जाम में दिक्कत हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट दिक्कत हो जाएगा। इसलिए हम इसको पढ़ा दे रहे हैं। ठीक है, डिजाइन नाम से ही मैक्रो, मैक्रो क्या होता है, एक सिस्टम होता है, है ना, एक प्रकार का कोड जाएगा और आपके मैक्रो अनुक्रम में जुड़ जाएगा और उसको पूरा डैमेज कर देगा।
ठीक है, कंप्यूटर का एक सिस्टम होता है ना, इनपुट आउटपुट, है ना, एनालिसिस, वो सब सिस्टम में ही घुस जाएंगे इन लोग और सिस्टम खराब कर देते हैं। इन्हीं सब टॉपिक से सवाल आता है और अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो इनको बनना आना चाहिए। पॉलीमॉर्फिक वायरस कहा जाता है, किसे कहा जाता है पॉलीमॉर्फिक वायरस? यह वायरस अधिकतम साइबर अपराधी, साइबर अप-, केस आपने बहुत सारा सुना होगा, बैंक की ठगी, पैसे निकाल लेना, आधार कार्ड अपडेट करके नाम पे, फाइनेंस के नाम पे, इसके नाम से, उसके नाम से आता रहता है। इसी में होता है साइबर अपराधियों द्वारा इसका प्रयोग किया जाता है। पॉलीमॉर्फिक वायरस कंप्यूटर वायरस के अंतर्निहित कोड, है ना, अंडरलाइंग कोड्स को रूपांतरित करता है, म्यूटेट कर देता है। कैसे करता है ये? कंप्यूटर कोड्स पे काम करते हैं, बाइनरी भाषा पे काम करते हैं, बाइनरी कोड्स पे काम करते हैं, है ना। कंप्यूटर कभी हमारी भाषा नहीं समझता। जैसे मैं आपको हिंदी में बात कर रहा हूं तो आप हिंदी समझ रहे हो, कोई भी ट्रांसलेट नहीं करते हम लोग इस चीज को, पर कंप्यूटर हिंदी सुनता है या इंग्लिश सुनता है या जो भी लैंग्वेज सुनता है, convert to assembly language, machine language में, और पर आउटपुट देता है आपके लैंग्वेज में। तो जो उसके कोड्स होते हैं उसको जाके वो म्यूटेट कर देता है, फिर वो आपकी भाषा समझ नहीं पाता और कंप्यूटर ठीक से वर्क नहीं कर पाता। तो जितने भी वायरस है इसको ध्यान में रखें। अगर 50-50 का खेल खेल रहे हो, 50 नंबर हमको वार्डन में लाना है, 50 नंबर मतलब 50 में 50 लाना है, सारे वायरस की थ्योरी एक बार जरूर देखो। मैं इस पे एमसीक्यू भी करा दूंगा आप लोगों को, तो ज्यादा आप लोगों के लिए बेटर हो जाएगा बच्चों, है ना। ठीक है, आगे आ जाए। System boot record infected virus, system boot record infector virus, यह वायरस निष्पादन कोड को इन्फेक्ट करता है और अधिकतर डॉस के बूट सेक्टर को हानि पहुंचाता है। Disk operating system, disk operating system होता है डॉस। क्या करता है, जो भी मतलब निष्पादन करेगा, है ना, उसको क्या करता है, जाके इन्फेक्ट कर देता है। भाई डॉस क्या है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है, जैसे विंडो है उसको ही खराब कर देगा। बूट मतलब जब वो चालू होता है, बूट मतलब चालू होता है, चालू ही नहीं होने देगा, तो आप चलाएंगे क्या? तो एक एक चीज याद रखना, क्वेश्चन यही पूछे जाएगा कि डॉस किस वायरस से दूषित होता है, इस बात को याद रखना, बूट सेक्टर वायरस से। ठीक है, तो ये देखिए बच्चों, मैंने जो आपको आज वायरस की टॉपिक कराई, ये थ्योरी था, इससे एमसीक्यू कराऊंगा कल, है ना, इस चीज को याद रखना, और जितना अच्छा थ्योरी करोगे उतना आपके लिए अच्छा है।
सात बजे।
तो ये वायरस की थ्योरी कंप्लीट हो गई आज की, ठीक है। हाँ, अब देखो बच्चों, मैं हूं इसका आपका क्या कराऊंगा कल, कल कराऊंगा वायरस का एमसीक्यू, वस्तुनिष्ठ थ्योरी पढ़ लेना और कल एमसीक्यू देना।
वाला कल करा।
50 में 50 का टारगेट है भैया, ये 50 में 50 अगर वार्डन लाना चाहते हो, जो कि जल्दी आपके लिए एग्जाम आएगा इसका, तो मेरे साथ आपको कनेक्टिविटी बनाना पड़ेगा। अगर हम थ्योरी ले रहे हैं तो उस पर आप लोगों को काम करना पड़ेगा, है ना। ठीक है, इस बात को याद रखना और इन जगहों पे फॉलो करके चलिए। आज पहली क्लास थी 7 बजे वाली, सारे बच्चे मुझे इन जगहों पे फॉलो करके चलिए, जहां से आप मेरे हर time table, new time table, new vacancy, current affair, CG current affair, सब कुछ यहां से जान पाएंगे आप लोग। ठीक है, इस चीज को याद रखिए, है ना।